जबलबूर के चर्गवा थाना अंतरगत रेत कावाईद उत्खनन में लगे ट्रैक्टर के पलटने से एक नाबालिक मजदूर की दर्दनाक मौत हो गई वही दो आने लोग भी घायल हो गए जिन्हें उप्चार के लिए मेडिकल अस्पताल में भरती करा दिया गया है जहां दोनों घायलों का इलाज चल रहा है दरसल बरगी विदांसवाद शेतर में इन दिनों रेत का वायद उत्खनन जोरू पर चल रहा है देर रात मुरकटिया घाट से रेत लेकर तुम्रा जा रहा एक ट्रैक्टर अनियंतरीत होकर पलट गया जिसमें एक 15 वर्षिय नाबालिक रिंकू रिंकू रजक की ट्रैक्टर में दबने से मौत हो गई गटना के दोरान ट्रैक्टर को दूसरा नाबालिक चला रहा था और ग्राम मुरकटिया से रेत भर कर तुम्रा रेत डालने जा रहा था तभी ये भी बस सहासा हो गया साथ ही घायल ने बताए कि अंकीत रजक ट्रैक्टर को बहुत तेज गती एवं लापरवाही से चला रहा था जिससे धीरे चलने को कई बार कहा परंतु अंकीत रजक नहीं माना और जैसे ही तुम्रा रोड में मोल के पास पहुचा और आनियंतरित होकर पलड़ गया सूत्रों के मताबिक चरगमा के धर्ती कछार, भीकंपुर घाट, भलपूरा घाट, मुर्कठिया घाट, लमहिटी, न्यू भेडा घाट और शैपुरा के कुलोन बिजना, सहीद, अन्य घाटों में रेत उत्खनन पुलिस और प्रिशासन की मिलिभगत से जोरों पर चल रहा है वहीं ग्रामीडों का कहिना की छेत्रों में धडलले से अवाइद रेत का उत्खनन हो रहा है जिसमें बड़ी संक्या में नाबालिक यूअक शामिल हैं और आए दिन दुरगटनाओं का शिकार हो रही है वहीं छेत्रिये जनपती मिभियों से लेकर पुलिस प्रिशासन तक महज खाना पूर्थी का ररोवाई करते हैं बहराल पुलिस ने ट्रेक्टर चालक और मालिक के खिलाफ मामला दाशकर जांश शुरू कर दी है कि कहां से आरे था गहां जा रहा था रहा थे लेग तूमरा से रही है ती और है और सब्सक्राइज आ होती तो मुझा नोब पड़ील या नजा कितने लोग उसमें तीन लोग तो जो फटा वगए वहां है तो आपका नाम हमारा नाम जुगल रजट सब्सक्राइब गटना हुई है मैत्वी हो गई है ट्रेक्टर से आ रहे थे क्या है पूरा मॉम्रा प्थाना चरगवां में साहे उपनीजिक फ्योराम पटेल प्थाना चरगवां पदस्टी कल दिनांग 31 बाराय 21 को साड़े साथ बजे एक ट्राली पलड़ जाने से रिंग का सब्सक्रावर पर रिंग पूर्ट में रखती हो गई दो साथा रूप से घायल है जिपर मरक्रमांग 0-1-22 कारें पर जाज की जा रही है इक ट्रेक्टर कहां से आ रहा था किसका था कौन था ग्राम ट्रेक्टर ग्राम मॉर्कटिया से रेज भर कर तूम्रा ग्राम गया हु सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी के लिए हमसे संप्सक्राइब पर करें हमारे कॉंटेक्ट नंबर है 9039011886 एवं 9770229999